Hello students, welcome to the Physio Dose channel. और आज हम बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की, NEET counselling कैसे होती है और कैसे करनी है। तो सबसे पहली चीज़, NEET counselling की बात करने से पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें जानना बहुत ज़रूरी है जो 80% बच्चों ने मेरे कहने के बावजूद भी नहीं किया है और जिन्होंने किया है उनको पता भी नहीं है उसमें से इंपॉर्टेंट क्या चीज़ें हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, जिसे हम नीट ब्राउज़र कहते हैं, जो कि आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाके देख सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने डाउनलोड नहीं किया है या उनको डाउनलोड करने आता भी नहीं है, तो आप वहाँ से कर सकते हैं, आपको ईजी पड़ेगा। तो अब ये करना ज़रूरी क्यों है मैं आपको बता देती हूँ। इसमें तीन सबसे बड़े पॉइंट आपको मिलेंगे। सबसे सबसे ज़्यादा पूछा गया क्वेश्चन मुझे ये है कि गवर्नमेंट कॉलेज कौन सी है, प्राइवेट कॉलेज कौन सी है, कौन सी कॉलेजेस ऐसी है जो नीट का एडमिशन प्रोवाइड करती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट लिस्ट जो ये आपकी है वो आपको नीट ब्राउज़र से ही मिलेगी। वहाँ पर लिस्ट दी गई है सारी आपके स्टेट की, आपके अपने इंडिया में जितने भी कॉलेजेस आपको नीट के थ्रू एडमिशन प्रोवाइड करती है सबका दिया हुआ है। ओके, तो ये लिस्ट आपको कहाँ काम आएगी? आपको सबसे पहले प्रेफरेंस फॉर्म जब आप भरेंगे तो आपको उसमें कॉलेज विद कोड डालने पड़ेंगे, जो कि आपको सिर्फ इन्फॉर्मेशन बुलेटिन से मिल सकते हैं। सेकेंड पॉइंट हम ये बात करेंगे कि डॉक्यूमेंट्स कौन से कौन से काउंसलिंग के टाइम लेके जाना है। तो डॉक्यूमेंट्स जो है वो आपको अभी से रेडी करने पड़ेंगे। रेडी करने के लिए आपको डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट के लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना दी है जो मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। फिर भी अगर आपको कुछ भी डाउट आता है तो आप नीट ब्राउज़र में जाके वहाँ पे आपका जो भी इंडेक्स है वहाँ पे सर्च कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स के लिए अलग से एक लिस्ट बनाई हुई है, वो सारे डॉक्यूमेंट्स होने बहुत ज़रूरी है। अब थर्ड पॉइंट ये आता है कि आप अगर कास्ट में हो तो कास्ट में होना कोई गलत बात नहीं है, बट इसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्स अगर आपने सही से सबमिट नहीं करी है तो आपका एडमिशन के टाइम आपको ओपन कैटेगरी में माना जाएगा। तो आपकी कास्ट के कौन से कौन से सर्टिफिकेट आपको ज़रूरत लगेगी वो नीट ब्राउज़र में मेंशन किया हुआ है, जो कि मेरे मेरे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट में भी मेंशन किया हुआ है। तो आप वहाँ से भी या फिर नीट ब्राउज़र से भी आप देखकर अपने डॉक्यूमेंट्स को अच्छे से जमा करके रेडी करके रख सकते हैं। अब हम बात करते हैं नीट के काउंसलिंग की। अब काउंसलिंग का प्रोसीजर कैसे होता है? जैसे ही आपका नीट का रिजल्ट आता है, विद इन अ टेन डेज और सेवन डेज के अंडर आपको आपके प्रेफरेंस लिस्ट का पीरियड दिया जाएगा। जैसे कि आपने एडमिशन फॉर्म भरने के लिए एक पर्टिकुलर पीरियड लिया था, एक महीने का पीरियड जैसे एडमिशन फॉर्म के लिए आपने लिया था जो ज्वाइन करने के लिए, उसी तरीके से प्रेफरेंस लिस्ट के लिए आपको एक हफ्ता या कुछ दस दिन का पीरियड दिया जाता है। हमारे टाइम ये रूल था, अभी शॉर्ट हुआ होगा तो I don't know. तो उसी तरीके से आपको प्रेफरेंस लिस्ट रेडी रखनी है। जैसे ही फॉर्म की डेट आती है आपको वहाँ पर लिस्ट आपकी मेंशन करनी होगी। अब नेक्स्ट लिस्ट आपकी मेंशन हो चुकी है, उसके बाद में आपका होगा नीट का काउंसलिंग मेन स्टार्ट। काउंसलिंग होने के लिए सबसे पहले आपको प्रेफरेंस फॉर्म भरने के कुछ थोड़े से समय के बाद, because जो हमारी वेबसाइट है, जो हमारे नीट के जितने भी गवर्नमेंट है, हमारे नीट के सारे जितने भी मैनेजमेंट जो देखते हैं, उनको ज़रूरत होती है एक टाइम पीरियड की, बच्चों की चॉइसेस, बच्चों के मार्क्स के हिसाब से उन्हें कॉलेज अलॉट करने की। कॉलेज भी थोड़ा सा टाइम लेता है बच्चों को पूरे लिस्ट में से टैली करके निकालने के लिए कौन से बच्चों को उन्हें सेलेक्ट करना है, उनके मार्क्स के अकॉर्डिंग, उनके कट ऑफ के अकॉर्डिंग कौन से बच्चे उस अंडर में आते हैं। उस तरीके से आपकी राउंड वन की लिस्ट होगी तैयार। तो राउंड वन की लिस्ट जो होगी वो आपको एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद आपको नोटिफाई किया जाएगा और आपके वेबसाइट पर नाम आपको वेबसाइट पर इंफॉर्मेशन दी जाएगी। तो आपको वहाँ से अपनी लिस्ट डाउनलोड करनी है, अपने रोल नंबर के हिसाब से अपना नाम देखना है, आगे कॉलेज देखनी है। अब ये हो गई फर्स्ट लिस्ट रेडी, आपने अपना नाम देख लीजिए, देख लिया। जैसे कि आप समझ लीजिए मेरा नाम है गायत्री, तो गायत्री प्रजापति के आगे अगर कोई कॉलेज आती है पर्टिकुलर, जैसे कि हम ले लेते हैं सबसे फेमस जे जे हॉस्पिटल का एग्जाम्पल, तो अगर मुझे जे जे हॉस्पिटल मिल जाता है तो मुझे मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल विथ जेरोक्स दो फाइल रेडी करके वहाँ पर जाना है। अब काउंसलिंग कहाँ होगी, जैसे कि आप सभी का अलग अलग स्टेट होता है, तो ये भी इंफॉर्मेशन बुलेटिन में आपके स्टेट की काउंसलिंग कहाँ होगी, उसका एड्रेस, वो हॉस्पिटल का डिटेल, फ़ोन नंबर, सारी चीज़ें वहाँ मेंशन की होगी। तो आप वहाँ से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कि कौन से टाइम में कौन से डेट को आपकी काउंसलिंग होगी। आप अपना डॉक्यूमेंट्स लेके वहाँ पर जाएंगे, वो लोकेशन पर जैसे ही आपका नंबर लगता है आपको कैबिन में या फिर आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे। वेरीफाई होने के बाद आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो सारे एनटीए को सबमिट कर दिए जाएंगे या पर्टिकुलर कॉलेज को सबमिट कर दिए जाएंगे। नेक्स्ट लिस्ट में ये होगा कि आपको जो पर्टिकुलर राउंड वन में कॉलेज अलॉट होती है उसमें अगर आपकी चॉइस ऑफ कॉलेज है, वो अगर आप वहाँ पे इंटरेस्टेड हो, वो कॉलेज लेना चाहते हो, तो आप वहाँ पे एडमिशन ले सकते हो। तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप वहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं या फिर आपको वहाँ पर अपना एक फॉर्म भरना होगा कि मुझे ये कॉलेज नहीं चाहिए, मुझे राउंड टू के लिए जाना है। तो उसमें सेम प्रोसीजर अगेन होगा, आपको राउंड टू के लिए वेट करना पड़ेगा। जैसे ही कुछ पीरियड के बाद फिर से एक राउंड टू की लिस्ट आएगी, जैसे ही लिस्ट आ जाती है आपको फिर से कोई कॉलेज अलॉट कर दी जाएगी, आपको वो पर्टिकुलर कॉलेज में जाना है, आपके डॉक्यूमेंट्स लेके वहाँ पे क्रॉस चेक होगा जो आपने पहले सबमिट करे थे काउंसलिंग प्रोसीजर के टाइम, और सेकेंड आपके जो कॉलेज आपको अलॉट हुई है वहाँ पर। तो जैसे ही कॉलेज का जहाँ पे अलॉटमेंट हुआ है वहाँ पे आपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिए, वहाँ पे फिर से आपको दो चॉइसेस मिलेगी, या तो आप एडमिशन ले लीजिए या फिर आप यहाँ के लिए राउंड टू के लिए अप्लाई कर लीजिए, राउंड थ्री के लिए। तो जब आप राउंड थ्री के लिए अप्लाई करते हैं तो आपकी वो कॉलेज से एडमिशन कट हो जाती है, तो जो वो सीट होगी वो किसी और को मिल जाएगी। ओके, तो राउंड थ्री में भी सेम प्रोसीजर होता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि अगर राउंड थ्री में भी आपकी चॉइस ऑफ कॉलेज या चॉइस ऑफ कोर्स आपको नहीं मिलता है तो क्या करें। तो सबसे पहली चीज़ आपको ये करनी है यहाँ पर कि आपको मॉपअप राउंड भी होते हैं, दो या तीन, जैसे सीट की अलॉटमेंट्स होती है उस रिगार्डिंग हमारे मॉपअप राउंड्स होते हैं। तो मॉपअप राउंड हमें ये अपॉर्चुनिटी देती है कि कुछ बच्चों ने अगर वो सीट छोड़ दी होती है, जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं हम, जैसे मुझे जे जे हॉस्पिटल मिला है बट मुझे जे जे छोड़कर एम्स मिल गया है, तो मैंने जे जे को नहीं लेते हुए एम्स में एडमिशन ले लिया है। ओके, तो वो सीट मेरी जो खाली हो गई वो सारी जो नेक्स्ट राउंड है उसमें फील होती है, तो उसमें भी आपके चांसेस होते हैं लेने के। तो आई एडवाइस कि आपको अगर वेट करना है तो आप कर सकते हो, बिकॉज आपकी चॉइस ऑफ कॉलेज मिलना बहुत ज़रूरी है, आपको ज़्यादा कंफर्ट रहेगा अगर आपकी चॉइस ऑफ ड्रीम कॉलेज मिल गई तो। बट अगर आपको ऐसे लगता है कि नहीं ये मेरे घर के नियर बाय है और मैं कंफर्टेबल हूँ, तो आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं, आपको राउंड थ्री तक रुकने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि मैंने राउंड वन में ही एडमिशन ले लिया था, मैंने आगे के राउंड्स के लिए नहीं वेट किया था, तो आप वैसे भी कर सकते हैं। तो बट आई एडवाइस कि आप रुक जाइए, हो सकता है कुछ बेटर आपके लिए वेट कर रहा हो आगे। तो यही है काउंसलिंग का प्रोसीजर, और प्रेफरेंस लिस्ट को कैसे बनाना है, कैसे फील करना है, इसके लिए एक अलग से वीडियो आएगी, तो टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए। I am always with you और नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगी। So stay tune, all the best and stay healthy.